सुनो, अब हम लोगों ने देखा दो तरह के Reproduction होते हैं, एक होता है सेक्सुअल, एक होता है एसेक्सुअल। फिर हमने पढ़ा था क्या कि जो सेक्सुअल Reproduction होता है उसमें वेरिएशंस आती है और वेरिएशंस के क्या रहते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स रहते हैं। अब हम लोग क्या देखेंगे, मोड्स ऑफ Asexual reproduction. ठीक है, तो पहले हम लोग मोड्स ऑफ Asexual reproduction देख लेंगे और फिर मोड्स ऑफ Asexual reproduction के बाद हम लोग क्या देखेंगे, सेक्सुअल Reproduction पूरा की पूरा देखेंगे। अब Asexual reproduction में सबसे पहली चीज कौन सी होती है, फिजन। फिजन दो तरीके का होता है, एक होता है Binary Fission और एक होता है मल्टीपल फिजन। बाइनरी वर्ड से समझ में आता है क्या, दो। बाइनरी वर्ड से क्या समझ में आता है, दो। तो जब एक मदर सेल डिवाइड होकर, जब एक मदर सेल डिवाइड, ठीक है, Binary Fission में क्या होता है, एक mother cell, single mother cell divide होती है to form two daughter cells. Binary मतलब कितना, दो। इसके दो स्टेप होते हैं। स्टेप वन होता है कैरियोकाइनेसिस। कैरियन मतलब क्या होता है, न्यूक्लियस। काइनेसिस मतलब क्या होता है, डिवीजन। कैरियोकाइनेसिस मतलब होता है डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस। तो पहले क्या होगा, न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, स्टेप वन। स्टेप टू क्या होगा, साइटोकाइनेसिस। साइटो मतलब सेल, काइनेसिस मतलब डिवीजन। तो साइटोकाइनेसिस मतलब क्या, डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म या सेल। आप देखो ध्यान से, यहाँ पर नीचे अमीबा दिख रहा है तुम लोग को। ये जो अमीबा है इसके अंदर क्या थे, छियालीस क्रोमोसोम्स थे। इसके न्यूक्लियस में पहले ये डिवाइड होगा, क्या होगा, डुप्लीकेट होगा। क्या होगा, डी एन ए कॉपिंग पढ़ी थी हम लोगों ने, डी एन ए कॉपिंग होगी तो क्या होगा, ये जो छियालीस क्रोमोसोम्स रहेंगे इसकी कॉपी बन जाएगी। यानी कि पहले छियालीस थे, अब और कितने आ जाएंगे कॉपिंग के बाद, छियालीस और आ जाएंगे, ठीक है ना। अब इसका न्यूक्लियस डिवाइड होगा। अब क्या होगा, इसका न्यूक्लियस, देखो ये सेंटर में से क्या हो रहा है, इसका न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है और उसी साइटोप्लाज्म में दो न्यूक्लियस आ गए, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ठीक है ना। अब यहाँ से साइटोप्लाज्म डिवाइड होने लगेगा और ऐसे अंदर अंदर आ जाएगा। इस चीज को हम लोग कहते हैं कॉन्स्ट्रक्शन। क्या कहते हैं, कॉन्स्ट्रक्शन। ये जो कॉन्स्ट्रक्शन है ये डीप होता जाएगा, डीप होता जाएगा, डीप होता जाएगा और इवेंचुअली जो अमीबा है वो दो पार्ट्स में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोगों ने बोला कि अगर अमीबा में Binary Fission होता है तो Binary Fission कैसे होता है, सबसे पहले होता है कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस। और न्यूक्लियस डिवाइड करता है तो उसके बाद कौन डिवाइड करता है, साइटोकाइनेसिस, यानी कि उसके बाद कौन डिवाइड करेगा, सेल डिवाइड करेगा। क्लियर है? क्योंकि अमीबा की जो बॉडी रहती है उसका शेप क्या रहता है, शेपलेस रहता है, वो कोई भी शेप ले लेता है। तो किसी भी डायरेक्शन में क्या हो सकता है, डिवीजन हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, मतलब वर्टिकली हो सकता है, हॉरिजॉन्टली हो सकता है, डायगोनली हो सकता है, ठीक है ना। एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है, how is division in leishmania, how is binary fission in leishmania different from binary fission in amoeba? How is binary fission in leishmania different from binary fission in amoeba? तो जो लीशमैनिया होता है ना बेटा, उसकी में उसकी बॉडी में एक विप लाइक स्ट्रक्चर होता है। विप सम, विप समझते हो, चाबुक समझो, बेल्ट जैसा स्ट्रक्चर होता है। आ रही बात समझ में? तो लीशमैनिया में आप हॉरिजॉन्टल डिवीजन नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कर सकते अराउंड अलोंग this line, ठीक है। लीशमैनिया में जो डिवीजन होगा वो एक पर्टिकुलर एक्सिस पे ही होगा, यानी कि अगर ये लीशमैनिया है, ये बॉटल मेरी, तो ये इधर पे से ही डिवाइड होगा। तुम सोचो कि इसको हॉरिजॉन्टली डिवाइड कर दे और फिजन हो जाए, नहीं हो पाएगा। इसको डायगोनली डिवाइड कर दे और फिजन हो जाए, नहीं हो पाएगा। तो हम लोग बोलते हैं कि जो लीशमैनिया होता है उसमें जो Binary Fission होता है वो अलोंग अ स्पेसिफिक ओरिएंटेशन ही होता है, अलोंग एनी ओरिएंटेशन नहीं होता। लेकिन अमीबा में चाहे तो वो वर्टिकली भी हो सकता है और हॉरिजॉन्टली भी हो सकता है, डायगोनली भी चाहे, यानी कि अलोंग एनी ओरिएंटेशन हो सकता है। Is that clear? दो कहानियां। पहली बात, मल्टीपल फिजन का एग्जाम्पल क्या है? प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम अपने आप में क्या होता है? मलेरियल पैरासाइट होता है। क्या होता है? Malarial parasite. ये एक प्रोटोजोआ होता है। जब तुम लोग छोटे थे तो तुम लोग अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिज्म पढ़ते थे ना, बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, तो एक कौन होता था? प्रोटोजोआ होता था। तो जो मलेरिया होती है वो कौन से प्रोटोजोआ से होती है? प्लाज्मोडियम नाम के प्रोटोजोआ से होती है। तो कभी कभी तुमको एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा क्या कि प्लाज्मोडियम में कौन सा Reproduction का मेथड यूज होता है, बोलेंगे find write the name of the mode of reproduction in an organism that causes malaria. तो कौन ऑर्गेनिज्म मलेरिया कॉज करता है? पहली बात प्लाज्मोडियम। कैसे डिवाइड होता है या कैसे उसका Reproduction होता है? तो हमने बोला मल्टीपल फिजन। क्या होता है मल्टीपल फिजन में? तो हम लोग बोलते हैं कि कोई भी ऑर्गेनिज्म रहता है उसमें सपोज ये एक न्यूक्लियस है, तो ये न्यूक्लियस क्या करेगा? बार बार डिवाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बार बार डिवाइड हो जाएगा एक प्रोटेक्टिव लेयर के अंदर, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? सिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? सिस्ट। तो हमने क्या, प्लाज्मोडियम का जो न्यूक्लियस रहता है वो एक बार डिवाइड नहीं होता, वो बहुत सारी बार क्या होता है? डिवाइड हो जाता है। It divides multiple times to form many nuclei, और ये बहुत बार डिवाइड होगा तो बहुत सारे क्या बना लेगा? न्यूक्लियस बना लेगा। और हर न्यूक्लियस के बाहर थोड़ा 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 साइटोप्लाज्म क्या हो जाएगा? अक्यूमुलेट हो जाएगा। हर न्यूक्लियस के बाहर थोड़ा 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 साइटोप्लाज्म क्या हो जाएगा? अक्यूमुलेट हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा। और इसके बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर बनी रहेगी जिसका नाम क्या होता है? Cyst. C Y S T, cyst. Cyst plasmodium को किससे बचाती है? अनफेवरेबल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। किससे बचाती है?
Unfavourable external environment. तो क्या होगा जब एक्सटर्नल एनवायरनमेंट थोड़ा भी फेवरेबल हो जाएगा, जब क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट क्या हो जाएगा, थोड़ा भी फेवरेबल हो जाएगा, तो सिस्ट क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी। सिस्ट क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, और एनवायरनमेंट में बहुत सारे छोटे छोटे प्लाज्मोडियम के सेल्स क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। प्लाज्मोडियम हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को फेवरेबल कब मानेंगे, when the external environment is warm and moist. तो जब एक्सटर्नल एनवायरनमेंट वार्म और मॉइस्ट होगा तो सिस्ट क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, और सिस्ट के अंदर ही जो बहुत सारे छोटे छोटे प्लाज्मोडिया थे ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। ओके, फिजन के बाद जो अगला मोड होता है वो क्या होता है, बडिंग होता है। क्या होता है, बडिंग। बडिंग किसमें होती है, हाइड्रा में। बडिंग किसमें होती है, हाइड्रा में। अब बहुत ध्यान से देखो, हाइड्रा इस तरह का ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है। इसके ऊपर ये जो हेयर रहते हैं इसको हम लोग कहते हैं टेंटेकल्स। क्या कहते हैं, टेंटेकल्स। ये टेंटेकल्स अपने आप में बहुत खतरनाक चीज होती है, ठीक है। और यहाँ पर किसी भी एक पार्ट में क्या होगा, थोड़ा थोड़ा सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा। किसी भी एक पार्ट में क्या होगा, थोड़ा थोड़ा सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा। जब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा तो ये हमको कुछ टाइम में बल्ज जैसा दिखने लगेगा। बल्ज समझते हो, जैसे तुम्हारी स्किन पे छोटा सा ऐसा कुछ दाना वगैरह हो जाता है, हाँ पिंपल जैसा हो जाता है, तो बल्ज दिखता है कि थोड़ा सा ऐसा स्पीड ब्रेकर के शेप का कुछ डेवलप हो रहा है, ठीक है ना। ये बल्ज थोड़ा और ग्रो करेगा, मतलब सेल और ज्यादा क्या करेगा, डिवाइड करेगा, तो ये किसका फॉर्म ले लेगा, एज एन आउटग्रोथ। अब ये अलग से दिखने लग जाएगा किसमें, हाइड्रा में। अब ये आउटग्रोथ और ग्रो करेगी तो क्या बना लेगी, बड बना लेगी। क्या बना लेगी, और जब इत, बड इतनी बड़ी हो जाएगी कि वो खुद का सर्वाइवल खुद के बेसिस पे क्या कर सकती है, कर सकती है, तो वो पेरेंट प्लांट से क्या हो जाएगी, डिटैच हो जाएगी। पेरेंट प्लांट से क्या हो जाएगी, डिटैच हो जाएगी और एज एन इंडिविजुअल रहने लगेगी, एज एन इंडिविजुअल लेने रहने लगेगी। क्लियर है क्या? कभी कभी क्या होता है, जब जो बड रहती है वो खुद को पेरेंट प्लांट से क्या नहीं करती, डिटेच डिटैच नहीं करती। तो ये एक पेरेंट है, इसके ऊपर एक बड बनी, अभी इसने डिटैच करानी, इसके ऊपर क्या हो गई, एक और बड बन गई, इसके ऊपर क्या हो गई, एक और बड बन गई। इसको कहते हैं चेन ऑफ बड्स। क्या कहते हैं, चेन ऑफ बड्स। तो बहुत बार एम सी क्यू में आता है चेन ऑफ बड कैसी होती है, तो हमेशा ना ऐसी नहीं होती है, ऐसी भी नहीं होती है, कैसी होती है, इस तरह की होती है। एक बार इसको शांति से रीड कर लो, किसको, बडिंग को। कोई परेशानी है तो पूछो, नहीं तो फिर हम लोग फ्रेगमेंटेशन और रीजनरेशन स्टार्ट कर रहे हैं। सुनो, दो तरह की चीजें रहती है, एक रहता है फ्रेगमेंटेशन, एक होता है रीजनरेशन। बहुत ध्यान से सुनना। हम लोग फ्रेगमेंटेशन में क्या बोलते हैं, when an organism upon maturity, upon maturity मतलब वो ऑर्गेनिज्म पूरा बड़ा हो गया है, अब वो खुद ही खुद को क्या करेगा, पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। वो वो क्या करेगा, खुद ही खुद को पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। इन पार्ट्स को हम लोग क्या कहेंगे, फ्रैगमेंट्स। क्या बोलेंगे, और हर एक फ्रैगमेंट, क्या बोला, हर एक, यहाँ पे इसलिए ईच पार्ट को हाईलाइट भी करा है, ठीक है, हर एक फ्रैगमेंट एक नया इंडिविजुअल बनाएगा। ये एग्जाम्पल देखो, ये स्पाइरोगैरा है, स्पाइरोगैरा क्या हो गया, बड़ा हो गया, क्या हो गया, यानी कि इसने क्या अटेन कर ली, मेच्योरिटी अटेन कर ली। इसने क्या अटेन कर ली, मेच्योरिटी अटेन कर ली। मेच्योरिटी अटेन मेच्योरिटी अटेन करने के बाद ये अपने आप काय में टूट गया, तीन पार्ट में, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री। मेच्योरिटी अटेन करने के बाद ये तीन पार्ट में जैसे ही क्या हुआ, ब्रेक हुआ, हर एक पार्ट ने क्या करा, एक न्यू इंडिविजुअल बना लिया। इस प्रोसेस ऑफ Reproduction को हम लोगों ने क्या बोला, फ्रैगमेंटेशन बोला। ये एक proper mode of new production reproduction होता है। यहाँ पर स्पायर स्पाइरोगैरा के पूरी बॉडी में स्पेशलाइज्ड रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं, पूरी बॉडी में स्पेशलाइज्ड रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं। क्लियर है? बोलो कोई परेशानी? अब इसी जैसा एक और मेथड होता है जिसको हम लोग कहते हैं रीजनरेशन। क्या कहते हैं? रीजनरेशन कैसे होता है? अगर छिपकली की पूंछ गलती से कट जाए, लिजर्ड की टेल गलती से कट जाए, तो वो अपने आप ग्रो हो जाती है। कैसे कटती है? गलती से। कैसे कटती है? तो हम लोगों ने बोला when an organism accidentally breaks down into few parts, when an organism accidentally breaks down into few parts and some of these parts, सारे पार्ट्स नहीं, इनमें से कुछ पार्ट्स क्या करेंगे, नया ऑर्गेनिज्म बना लेंगे। आई बात समझ में? जैसे हमने एग्जांपल दिया, ये क्या है, प्लेनेरिया है। क्या है? प्लेनेरिया। तो प्लेनेरिया कितने पार्ट में टूट गया? Part one, part two, part three और पार्ट फोर। लेकिन नया ऑर्गेनिज्म सिर्फ किसने बनाया? पार्ट वन ने और पार्ट फोर ने, पार्ट टू और थ्री ने नहीं बनाया। यानी कि यहाँ पर जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं वो कुछ जगहों पर होते हैं, वहीं पे से पूरा ऑर्गेनिज्म क्या हो पाएगा, रीजनरेट हो पाएगा। जहां पर रिप्रोडक्टिव सेल्स नहीं होंगे वहां पर पूरा ऑर्गेनिज्म रीजनरेट नहीं होगा। Is that clear? Exam में इन दोनों के बीच में डिफरेंस बहुत बार आ चुके हैं। Is that clear? Spore formation, ठीक है ना। Spore formation किसमें होता है? ब्रेड मोल्ड में। फंगस होता है, नाम होता है इसका राइजोपस। राइजोपस का डायग्राम एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। ये जो इसके अंदर रूट लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं इन्हें हम लोग कहते हैं हाइफे, ठीक है। ये जो नीचे हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है इसे हम लोग कहते हैं स्टोलन।
ये जिसपे ये बॉल जैसे स्ट्रक्चर लगे हुए हैं, इन्हें हम लोग कहते हैं क्या, फिलामेंट। और ये जो बॉल जैसे स्ट्रक्चर है, ब्लॉब लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं। ब्लॉब मतलब ऐसा ही सॉफ्ट सा होता है और इसके अंदर स्पोर्स भरे हुए रहते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं स्पोरेंजियम। सुनो, स्पोरेंजियम सिंगुलर होता है, स्पोरेंजिया प्लूरल होता है। स्पोरेंजियम सिंगुलर होता है, स्पोरेंजिया प्लूरल होता है, ठीक है। अब स्पोरेंजियम के अंदर क्या होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे क्या होते हैं, स्पोर्स होते हैं। मुद्दा, स्पोर्स क्या होते हैं, तो हमने कहा ये छोटे छोटे रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये छोटे छोटे रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स होते हैं जो अगर कभी भी वार्म या मॉइस्ट सरफेस पे लैंड कर जाएंगे, जो अगर वार्म या मॉइस्ट सरफेस पे क्या कर जाएंगे, लैंड कर जाएंगे, तो ये क्या करेंगे, ये एक न्यू ऑर्गेनिज्म बना लेंगे, ठीक है। तो spores are tiny reproductive structures that grow into a new organism upon landing on a warm and moist surface, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि Spore formation एक अच्छा मोड ऑफ Reproduction क्यों है, Spore formation एक अच्छा मोड ऑफ Reproduction क्यों है, ये एन सी ई आर टी का इन टेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एन सी ई आर टी का इन टेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है। तो हम लोग बोलते हैं कि जो स्पोर्स रहते हैं ना, स्पोर्स ये एक लेयर से वेल प्रोटेक्टेड रहते हैं। ये कैसे रहते हैं, एक लेयर से वेल प्रोटेक्टेड रहते हैं और इसीलिए ये एटमॉस्फेयर में बहुत लंबे पीरियड तक क्या कर पाते हैं, सरवाइव कर पाते हैं before they land on a warm and moist surface. तो स्पोर्स क्या रहते हैं, वेल प्रोटेक्टेड रहते हैं बाय अ लेयर, इसलिए ये एटमॉस्फेयर या एनवायरनमेंट में ज्यादा टाइम तक सरवाइव करते हैं before they land on a warm and moist surface. Okay, ठीक है। प्लांट के अंदर दो तरह के पार्ट्स होते हैं, प्लांट के अंदर दो तरह के पार्ट्स होते हैं, एक होते हैं वेजिटेटिव पार्ट्स और एक होते हैं रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। एक क्या होते हैं, वेजिटेटिव पार्ट्स, और एक कौन होते हैं, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। वेजिटेटिव पार्ट्स कौन से होते हैं, रूट, स्टेम और लीव्स। रिप्रोडक्टिव पार्ट्स कौन होते हैं, स्टेमन और कार्पेल, जो सेक्सुअल Reproduction के काम आते हैं। अब जब प्लांट रिप्रोडक्टिव पार्ट से हम उसको ना उगाएं और उसको उसके वेजिटेटिव पार्ट से उगाएं, यानी कि रूट, स्टेम या लीव से उगाएं, तो उस मोड ऑफ Reproduction को हम लोग क्या कहते हैं, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। क्या कहते हैं, Vegetative propagation. जैसे कि मेरे पास गाजर की एक रूट है, इस रूट से ही मैं क्या कर सकती हूँ, नई गाजर ग्रो कर सकती हूँ, नई मूली क्या कर सकती हूँ, ग्रो कर सकती हूँ, नई टर्निप क्या कर सकती हूँ, ग्रो कर सकती हूँ। तो जब हम लोग वेजिटेटिव पार्ट से ही क्या करते हैं, नया ऑर्गेनिज्म बना लेते हैं, तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन। जैसे स्टेम जो रहता है, आलू है या प्याज है, ये दोनों स्टेम होते हैं और हम इन्हीं से क्या कर सकते हैं, नए आलू और नए प्याज ग्रो कर सकते हैं। हमें सीड्स बनाने की जरूरत नहीं है, हमें फ्लावर्स की जरूरत नहीं है, ठीक है। वैसे ही एक लीव्स आती है जिसको हम लोग कहते हैं ब्रायोफाइलम। क्या कहते हैं? ब्रायोफाइलम। तो ये इस तरह की लीफ होती है जिसकी लीफ मार्जिन्स पे छोटी छोटी लीफलेट्स होती है, जिसकी लीफ मार्जिन्स पे क्या होती है, छोटी छोटी लीफलेट्स होती है। अगर ये लीफलेट सॉइल पे गिर गई, अगर ये लीफलेट सॉइल पे गिर गई तो ये नया ऑर्गेनिज्म मतलब नया प्लांट ग्रो कर लेती है, ठीक है। ये तो हुआ नेचुरल मेथड। कभी कभी यही काम मैं आर्टिफिशियली भी करती हूँ। वेजिटेटिव प्रोपगेशन में क्या करती हूँ, आर्टिफिशियली भी करती हूँ, जैसे कि लेयरिंग, जैसे कि जैसे ये ग्रास है, मैं ग्रास का एक पार्ट क्या करती हूँ, पुल करके नीचे सॉइल में डाल देती हूँ। क्या करती हूँ, ग्रास का एक पार्ट ऐसे खींच कर कहाँ डाल दूंगी, सॉइल में। कहाँ डाल दूंगी, और सॉइल में डाल के यूं निकाल लूंगी, सॉइल में डाल के यूं निकाल लूंगी। आया समझ में? यूं डाला और यूं करके निकाल लिया, ठीक है। थोड़े टाइम बाद ये वाला जो पार्ट है इसकी क्या आ जाएगी, रूट्स आ जाएगी। फिर मैं चाहूँ तो इसको पेरेंट्स से क्या कर दूंगी, डिटैच कर दूंगी। कभी कभी तुम लोग स्कूल में कभी ग्राउंड पे बैठे होगे तो घास पे जब बैठते हो तो तुमको रनर्स दिखते हैं। रनर्स बेसिकली लेयरिंग का ही एग्जाम्पल होते हैं। कभी तुम घास तोड़ोगे ना, तुम देखोगे जो घास है ना वो दो जगह से अटैच है, इधर से भी और आगे से भी। तो आप इधर से तोड़ते हो ना तो फिर वो टूटती नहीं, फिर आप पीछे से अलग तोड़ते हो। क्यों? क्योंकि ये घास क्या हुआ होगा, जब तुम लोग ग्राउंड पे दौड़े वोड़े होगे तो ऐसे गिर गई होगी, थोड़ी बहुत सॉइल के अंदर चली गई होगी, और इसकी क्या आ गई, रूट्स आ गई। अब ये और ग्रो करेगी, फिर ऐसे ऐसे ये भागते भागते, इसलिए इस तरह की ग्रासेस को हम लोग रनर्स कहते हैं कि ये खुद ही ग्रो होती जाती है भागते भागते भागते। ये बहुत प्यारा एग्जाम्पल होता है किसका, लेयरिंग का। फिर होती है कटिंग। कटिंग क्या होता है, कुछ प्लांट्स रहते हैं जैसे रोज हो गया, इसकी आप स्टेम कटिंग लो, स्टेम को काट दो और सॉइल में या पॉटेड प्लांट में डाल दो, अपने आप रोज उग जाएगा। तो ना आपको फ्लावर की जरूरत है ना आपको सीड की जरूरत है, सिर्फ क्या चाहिए, स्टेम की एक कटिंग चाहिए, ठीक है। तीसरा तरीका होता है ग्राफ्टिंग। तीसरा तरीका क्या होता है, ग्राफ्टिंग। जब मुझे दो प्लांट्स की डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए, जब मुझे क्या चाहिए, दो प्लांट्स के डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए, तो मैं क्या करती हूँ, दो प्लांट्स को मिक्स करके एक नया प्लांट बनाती हूँ जिसपे दोनों प्लांट्स की क्या होगी, कैरेक्टरिस्टिक्स होगी। जैसे यश है, ये किसी के पास लेके गया पिंक रोज लेकर, सामने वाले ने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, बोला नहीं चाहिए। तो यश को लगा कि दोस्ती से शुरुआत करनी चाहिए, तो फिर ये येलो लेकर गया, तो ये भी नहीं चाहिए था सामने वाले को। तब इसको समझ में आया कि ना रेड काम कर रहा है ना येलो काम कर रहा है, तो मैं दोनों मिक्स करके देता हूँ। तो इसने क्या करा, इसने क्या करा, देखो सुनो, ये जो रोज वाला प्लांट था ना, इसका स्टेम ऐसे डायगनली काट दिया, और जो येलो वाला था ना इसको भी क्या कर दिया, डायगनली काट दिया, और येलो वाले का नीचे वाला पार्ट ले लिया जिसको हमने क्या बोला, स्टॉक, जिसको क्या बोला, और रेड वाले का क्या ले लिया, ऊपर वाला पार्ट ले लिया जिसको हमने क्या बोला, स्कायोन। ठीक है, तो ये स्टॉक रखा, स्कायोन रखा, देखो ये क्या रख दिया, स्टॉक रख दिया, इसके ऊपर क्या रख दिया, स्कायोन रख दिया, और इसको एक टेप से बांध दो या एक गीले कपड़े से बांध दो। बांधते टाइम ध्यान रखना है दोनों की कैम्बियम रिंग, जब तुम लास्ट ईयर पढ़ते थे तो लैटरल मेरिस्टेम पढ़ा था, तो लैटरल मेरिस्टेम में एक वर्ड पढ़ा था कैम्बियम रिंग, दोनों की कैम्बियम रिंग कैसे होनी चाहिए, कॉन्टैक्ट में होनी चाहिए। तो अब जो रोज आएगा वो रेड हो सकता है विथ येलो डॉट्स, येलो हो सकता है विथ रेड डॉट्स, येलो हो सकता है विथ ऑरेंज कलर की मार्जिन्स। आ रही बात समझ में? यानी कि इसमें दोनों प्लांट्स के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, आ जाएंगे। Is that clear? बोलो कोई परेशानी? Vegetative propagation के एडवांटेजेस क्या होते हैं? सबसे पहली बात, ये बहुत फास्ट मोड ऑफ Reproduction होता है और in comparison to sexual reproduction सस्ता होता है, क्योंकि जब आप क्या करते हो, प्रॉपर सीड वीड डाल के उगाते हो तो एक तो टाइम बहुत लगता है, उसके बाद भी कितनी बार ऐसा होता है कि प्लांट क्या होता है, उगते उगते खराब हो जाता है। लेकिन यहाँ पे तो क्या आप वेजिटेटिव पार्ट से उगाते हो, खराब हो भी गया तो नया स्टेम ले आओ, नया डाल दो फिर से, तो आपको रिजल्ट थोड़े से क्या मिलते हैं, फास्ट मिलते हैं। सेकेंड, आपको वो प्लांट्स मिल जाते हैं जो आपको डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक चाहिए हो। डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक हमेशा रोज की नहीं होती, कभी कभी आपको आम चाहिए लेकिन मीठा नहीं चाहिए, ऐसा भी होता है, ठीक है ना। तो फॉर that matter आपको जैसी कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए वैसी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको क्या मिल जाएगी, अपने से मिल जाएगी with the help of vegetative propagation. ये वो प्लांट्स ग्रो करने के भी काम आता है जिन्होंने सीड्स बनाना ही बंद कर दिए। मतलब जैसे अगर तुम बनानास देखोगे तो बहुत कम बनानास होते हैं जिनमें तुमको सीड्स दिखे, जितना बनाना पकता जाता है उसका सीड का कंटेंट उतना क्या होता जाता है, रिड्यूस होता जाता है। तो वो प्लांट जिन्होंने अपनी सीड प्रोड्यूस करने की एबिलिटी क्या कर दी है, लूज कर दी है, वो भी कहाँ किसकी हेल्प से उगा सकते हैं हम लोग, Vegetative propagation की हेल्प से उगा सकते हैं। बोलो कोई परेशानी? पिछले दो तीन साल से एग्जाम में डिसएडवांटेजेस आ रहे हैं, पहले नहीं आते थे, पहले सिर्फ एडवांटेजेस आते थे Vegetative propagation के, लेकिन आजकल क्या आ रहे हैं, डिसएडवांटेजेस आ रहे हैं। तो हम लोग बोलते हैं एक तो जो Vegetative propagation से पार्ट्स ये उगते हैं प्लांट्स, वो बिल्कुल आइडेंटिकल होते हैं, उनके अंदर बिल्कुल भी वेरिएशंस नहीं होती। तो अगर कोई प्लांट है जो ऑलरेडी बीमार है और उसी से आपने नया प्लांट भी उगाया, तो उस प्लांट में वही डिजीज या डेफिशिएंसी होगी जो पेरेंट प्लांट में थी, क्योंकि यहाँ पे वेरिएशंस आएगी नहीं, डी एन ए कॉपिंग वगैरह बहुत ज्यादा होगा ही नहीं। तो ऐसे में ऐसे में वेजिटेटिव प्रोपगेशन के दो डिसएडवांटेज होते हैं, एक तो जो आइडेंटिकल प्लांट्स बनते हैं, कोई वेरिएशन नहीं होती, और दूसरा अगर पेरेंट प्लांट को कोई डिजीज या डेफिशिएंसी है तो नेक्स्ट जनरेशन में भी वो डिजीज या डेफिशिएंसी आती है। Is that clear? यहाँ पर तुम्हारा एसेक्सुअल वाला पार्ट क्या होता है, खत्म होता है। नहीं रुक जाओ, अभी tissue culture पढ़ा दूं एक मिनट में। tissue culture में क्या होता है, आप एक प्लांट की शूट टिप में से, एक प्लांट की शूट टिप में से कुछ सेल्स निकाल लेते हो। शूट टिप से क्यों निकालते हैं, क्योंकि अगर थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाओगे नाइन्थ में तुमने पढ़ा होगा वहां पे अपाइकल मेरिस्टेम होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं, तो वो सारे बहुत डिवाइडिंग, फास्ट डिवाइडिंग सेल्स होते हैं। तो क्योंकि वहां के सेल्स क्या होते हैं, बहुत फास्ट डिवाइडिंग होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, शूट टिप से सेल लेते हैं और उसको एक न्यूट्रिएंट मीडियम में डाल देते हैं। क्या में डाल देते हैं, न्यूट्रिएंट मीडियम में। अब ये वैसे ही डिवाइडिंग सेल्स होते हैं, न्यूट्रिएंट मीडियम में डालते हैं तो ये और फास्ट डिवाइड होना स्टार्ट कर देते हैं, और फास्ट डिवाइड होने के बाद ये एक ग्रुप ऑफ सेल्स बनाते हैं जिनको हम लोग कहते हैं कैलस। क्या कहते हैं? जब कैलस बन जाता है तो इसको हम लोग एक दूसरे मीडियम में डालते हैं जिसमें न्यूट्रिएंट्स तो होते ही हैं और साथ में क्या होता है, हार्मोन्स भी होते हैं। क्या होते हैं, हार्मोन्स भी होते हैं। तो यहाँ पर सेल्स ग्रो भी करते हैं और डिफरेंशिएट भी करते हैं, ग्रो भी करते हैं और डिफरेंशिएट। डिफरेंशिएट मतलब वो जो सेल्स होंगे उससे रूट्स बनना स्टार्ट हो जाएगी, स्टेम बनना स्टार्ट हो जाएगी, to some extent root leaves बनना भी स्टार्ट हो जाती है। यानी कि कुल मिला के डिफरेंशिएशन के बाद ये जो कैलस होता है ये छोटी छोटी प्लांटलेट्स बना लेता है। क्या बना लेता है, छोटी छोटी प्लांटलेट्स। और आप इन प्लांटलेट्स को क्या कर सकते हो, डायरेक्टली सॉइल में क्या कर सकते हो, प्लांट कर सकते हो। इन प्लांटलेट्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली सॉइल के अंदर प्लांट कर सकते हैं, तो, तो हमको बहुत जल्दी से क्या मिल जाएगा, नया ऑर्गेनिज्म मिल जाएगा। एग्जाम में tissue culture पे क्या आता है, शॉर्ट नोट आता है, यही पूरी कहानी एज it is लिखकर आनी होती।